दिचित क्लासेस में आपका बहुत सौगत है आज हम आप लोगों को पॉलिटिकल साइंस का चेप्टर वन का गेस देने वाले हैं वहने दोजाज़ चौविस में इस चेप्टर से आपके लिए क्या है जो एदम कनफर्म है कि एगा में आएगा ही आएगा एदम 100% इसके गारेंटे लेते हैं लेकिन उसके पहले हम आप लोगों को ये बता दें कि 2015 से लेके 23 तक इस चेप्टर वन से कितने क्वेस्टिन मने कौन कौन से क्वेस्टिन आये थे कि इसके साल उसको भी आप देख लें पहला क्वेस्टिन जो है और इसका और करके जो दिया हुआ है डिसका देशर ऑफ ग्लोबलाइजेशन ये दोनों क्वेस्टिन 2015 से आये थे बने 2015 में आये थे उसके फिर दूसरा नमबर है वाट इस पावर एनलाइज दे ऐलिमेंट्स और पावर और और करके इसका है एक्स्प्लेइन ब्रिफली ये दोनों 2016 में आये था इसके बाद फिर इस चेप्टर से दो दो करके आता ही है तीसरा नमबर है ये जो 2017 में आये था यहां भी दो कोस्टिन है और और करके है और और करके है आधिसरा नमोह उनलाइज बाद आवार नसके में आखिक रचाओ नवड़ इसके दोनों 2018 में इसके इसके बाद दो ज़ोनों प्रेशन थे उसके वाद वीमें ये दोनों क्राद पार्शून्द दिसक्वड थे इसके वाद अटेस बेवें इन डिव्च्टन जीत्स अआयो और what is globalization, discuss the nature of globalization, यह दोजार उननीस में था, उसके बीस में जो दो क्वेस्टिन है थे, what is power, explain briefly the main elements of power, और और करके, define national interest, mention the various methods of protecting national interest, यह दोजार बीस में है, फिर बाइस में भी दो क्वेस्टिन है यह, define international relations, discuss in brief the process of development of international relations, और और करके है, what is globalization, discuss the nature of globalization, बाइस कर रहा है, उसके तेश में यह दोनों क्वेस्टिन थे, what do you understand by power, describe briefly the main elements of power, और और करके, जो है, what is national interest, mention various methods of protecting national interest, यह दोनों दोजार तेश की है, अब उसके बाद आप देखिए, कि 2024 में आपके निए क्या होने वाला है, जिसके guarantee 200% है, हम आज ही आपनों को बोल देते हैं, इसलिए इन दोनों क्वेस्टिन को आप बहुत अच्छे से त्यार कीजिए, हम सिर्फ दो ही क्वेस्टिन दिये हैं अपने suggestion में, यह रहा वो दोनों क्वेस्टिन, पहला है, define international relations, discuss the differences between international relations and international politics, मांक्स अलग अलग हो सकते हैं, यह 3 प्लस 5 है, यह 4 प्लस 4 हो सकता है, मांक्स, लेकिन question vary नहीं करेगा, यह यही question रहेगा, उसको दूसरा नमबर, दूसरा नमबर ही जो globalization का है, यह दोनों तरीके से आ सकता है, माने, write the definition of globalization, analyze the different kinds या forms of globalization, यह तो फिर ऐसे भी हो सकता है, कि what is globalization, discuss the nature of globalization, यह मांक्स इसका यहाँ पर 2 प्लस 6 है, यहाँ भी 2 प्लस 6 है, माने पहले, आपको globalization का यह definition देना है, उसको इसके kinds या forms, माने कितने प्रकार का होता है, और nature, यह दोनों एक ही है, same question है, इसको लेकि कि आप confused नहों, और यही दोनों question है इस chapter से, आप video को enjoy केजिए, और बहुत जल्दी हम इलते हैं, आप लोग से chapter 5 का guess लेकर के, और तब तक आप 2, 3, 4 के जो short question है, उसको पढ़ते रहें, लेकिन इन दोनों question को ज़रूर पढ़िए, आपका बहुत बहुत धन्य बाद में